आज के समय में भाग दोड़ भरी लाइफ में टिक्नोलिची के उपर हम साधा डिपेंडेंट रहते हैं। उसके बिना हमारी जिंदगी बेकार्जी हो गई है लेकिन जादा मुबाइल कम्प्यूटर कस्तमाल करने से आँखों के साथ सेहत पर भी पुरा सर पड़ रहा है। आपको ये जानकर हैरानी हों कि देश में करीब एक करोड़ पीस लाख लोगों की आँखों की रोशनी नहीं है। इसके बावचूत हम अपनी आँखों का जरा सा भी खयाल नहीं रखते। कोरोना काल में आँख से संबंदिव समस्याएं पीजी से बढ़ गए। एक रिपोर्ट की माने तो कोरोना लॉंक्टाउन में 28 थरोड लोगों की नजर कमजोर हो गई। बता देए कि इसका शिकार बच्चों से लेकर युवा हर कोई है। आँखों में होने वाली परिश्वानी की बात करें तो ग्लुकोमा लाल आखो चाना नजर कमजोर धुंदला दिकना मूतिया बेन सूखा पन आँखों में शेलन इसकी अगर वज़ा की बात करें तो अलर्ची प्रदूशन कम्प्यूटर पे काम शेनेटिक चोट लगना प्रवांगासन कर सकते हैं जो हमारी आखों की रौशनी को भी बढ़ाएगा और साथ ही जो हमारी रौशनी कम हो गई है उसे भी ठीक करने में मदद करता है शीर्शासन बता दें कि इससे चहरे में चमकाती है सो दर्था बढ़ती है इसके साथ यह मारे बालों के लिए भी क आखों को करने से आखों पर चश्मा नहीं चड़ेगा आप अपने आखों की रौशनी ठीक करने के लिए क्या करते हैं या अगर आपके आखों की रौशनी ठीक हुई है तो इसके लिए आपने कौन सा तरीका अपनाया है कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम चानकारियों के लिए बूल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूलें